Hello friends, welcome back to my channel. आज की इस वीडियो में बात करेंगे वुमेन T20 world cup 2024 के 20th match के बारे में, जो कि England women versus West Indies women के बीच है। और इस मैच को आप कल शाम के 7:30 बजे से देख सकते हैं फ्रेंड्स। और यह मैच Dubai के Dubai International Cricket Stadium में खेला जाने वाला है। पिच बैटिंग को सपोर्ट करेगी। फर्स्ट इनिंग का एवरेज स्कोर 150 देख सकते हैं इस पिच पर। अगर पिछले 13 मैचेस में विनिंग परसेंटेज की बात की जाए तो 31% फर्स्ट बैटिंग करने वाले जीते हैं, 69% सेकंड बैटिंग करने वाले जीते हैं। वेदर की बात की जाए तो बारिश होने की संभावना नहीं है। टेम्परेचर 35 डिग्री सेल्सियस रहने वाली है। ह्यूमिडिटी 42% रहने वाली है। तो फ्रेंड्स, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं, पहली बार देख रहे हैं मेरी वीडियो को, तो मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को प्रेस करें ताकि मेरी आने वाली वीडियोस आपको सबसे पहले मिल सके। और इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स और फर्स्ट कमेंट में आपको मेरे TELEGRAM CHANNEL का लिंक मिल जाएगा फ्रेंड्स, जहां पे आपको सारे मैचेस की टॉस और मैच की प्रेडिक्शन बिल्कुल फ्री में मिल जाएगी। तो जल्दी से ज्वाइन कर लीजिए मेरा TELEGRAM CHANNEL. अब अगर इंग्लैंड वुमेन के पिछले 5 मैचेस की बात की जाए तो 4 मैचेस में जीत हुई है, एक मैच में हार हुई है। वहीं वेस्ट इंडीज़ वुमेन के पिछले 5 मैचेस को देखा जाए तो एक मैच में हार हुई है, 4 मैचेस में जीत हुई है। और अगर इनके बीच खेले गए 10 हेड टू हेड मैचेस की बात की जाए फ्रेंड्स, तो 10 टाइम्स इंग्लैंड वुमेन की जीत हुई है। तो हेड टू हेड मैचेस में काफ़ी स्ट्रॉन्ग नज़र आ रही है इंग्लैंड वुमेन की टीम। अब अगर इंग्लैंड वुमेन के पिछले 10 मैचेस में विनिंग परसेंटेज की बात की जाए तो 90% मैचेस में जीत हुई है। एवरेज स्कोर 138 है, हाईएस्ट स्कोर 197 है, लोएस्ट स्कोर 89 है। और अगर वेस्ट इंडीज़ वुमेन के पिछले 10 मैचेस में विनिंग परसेंटेज देखा जाए तो 70% मैचेस में जीत हुई है। एवरेज स्कोर 117 है, हाईएस्ट स्कोर 142 है, लोएस्ट स्कोर 84 है। अब अगर मैच विनर की बात की जाए फ्रेंड्स, तो दोनों टीम्स को कंपेयर करने पे वुमेन T20 world cup 2024 के इस 20th match में हमारे एनालिसिस के अनुसार इंग्लैंड वुमेन के जीतने के चांसेस ज़्यादा हैं। फाइनल प्रेडिक्शन आपको टेलीग्राम पे दे दी जाएगी फ्रेंड्स, जिसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स और फर्स्ट कमेंट में पिन किया हुआ मिल जाएगा। तो जल्दी से ज्वाइन कर लीजिए मेरा TELEGRAM CHANNEL. उम्मीद करती हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई है फ्रेंड्स तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें और नोटिफिकेशन बेल को प्रेस करना ना भूलें ताकि मेरी आने वाली वीडियोस आपको सबसे पहले मिल सके। साथ ही साथ ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को ये वीडियो शेयर करें फ्रेंड्स। मुलाकात होगी अगले वीडियो में। वीडियो को अंत तक देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।